जैसा अदालत का आदेश लीजिये करती हूँ अदरक पेश तो कुसी बोलते हो लोग खुश हो जाते हैं अब अदरक को चकाना है यह जैसा अदालत का आदेश मतलब जैसे आप कहते हैं आपका ओर्डर हम मानते हैं यह और लीजिये अदरक हम पेश करते हैं ये काकर बंदर की और करेला उच्छालती है, बंदर उसे लपक लेता है, तो ये लोग क्या करते हैं, अदरक के जगह वो लोग करेला रख देते हैं, ठीक है, और वो उसके तरफ वो लोग उच्छालते हैं, बंदर, करेले के चारों आउर्ड से उलट पलट के देखता है, द्रक क्या इसा होता है लूसी दर्शकों के प्रती आज ये बैमान खाएगा नीम के पतों से भरेला करेला, तो नीम के पता उस करेले के अंदर भरके ये लोग इसको बनाए हैं और बंद हो जाएगा इसका बुझी बैमानी का झमेला मतलब यह जो बैमानी करता है आज इखाएगा अद्रक एक तो करेला उपर से नीम भी भरा हुआ है तो कितना कड़वा लगेगा तब इसका बैमानी का काम खतम हो जाएगा पंदर एक ही जटके में आदा करेला चबा जाता है आग आग उगूग इग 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 चिलाते हुए भागता है मतलब इतना कड़वा लगता है उसको तीता भागता है अग उग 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 करके पुसी लूसी एक साथ बंदर क्या जाने अद्रक का स्वाद नीम भरेला करेला रहेगा हमें याद हिल मिल रहे ना करे फसाद लूसी पुसी एक ता जिन्दा बाद इलूग ब बना दिये हिल मिल रहे ना करे हिल मिल रहे ना करे फसाद ठीक है लूसी अब कभी वो फसाद नहीं करेगा ठीक है क्योंकि हम लोग हिल मिल गये हैं और ये हम लोग को तोड़ भी नहीं पाएगा और हम लोग को अब ये कोई फसाद हम लोग को बैमानी नहीं करे पाएगा इ मिलोड का मतलब है मालिक या बोल सकते हो जज मिलोड मेरे मालिक नालायक अयोग हग अधिकार पेश प्रस्तुत गवाना खोदेना अदालत न्यायक कचेरी बोल सकते हो बदनाम है बुरे नाम वाला नित्य रोज बदनामी नाहक बेकार भरेला भरा हुआ चमेला जंजट फसाद जगड़ा ठीक है अब हम आते हैं क्वेस्ट्राइंसेस